नमस्कार, स्वागत है आपका Learning Shots में। तो आज हम बात करेंगे Site Reliability Engineering Foundation Certification. बहुत ही हॉट टॉपिक है आजकल स्किल सेट के हिसाब से अगर देखा जाए तो। तो SRE Foundation बहुत ही कॉमन नेम है, तो Site Reliability Engineering को SRE बोलते हैं जनरली। काफ़ी हॉट टॉपिक है। आफ्टर DevOps SRE जो है काफ़ी अच्छा पॉपुलर भी हो गया है स्किल सेट और जॉब मार्केट के हिसाब से देखा जाए तो, और काफ़ी अच्छी स्किल स्किल भी है। तो आज हम बात करेंगे SRE का जो Foundation Certification है उसको कैसे prepare किया जाए, कैसे उसको पास करें। तो आइए चलते हैं, इसके लिए क्या क्या करना पड़ेगा। सो बेसिकली DevOps इंस्टीट्यूट जो है वो प्रोवाइड कराता है SRE certifications. तो दो सर्टिफिकेशन इसके काफ़ी फेमस हैं, uh, एक है SRE Foundation, दूसरा है SRE practitioner. SRE practitioner इसका नेक्स्ट लेवल है और ऐसा कोई प्रीरिक्विजिट नहीं है कि आप SRE Foundation पहले दें और उसके बाद ही आप SRE practitioner दे सकते हैं। आप डायरेक्टली SRE practitioner भी दे सकते हैं, लेकिन रिकमेंड यही किया जाता है कि पहले आप SRE Foundation दे लें, जिससे आपका सारा SRE के जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं, प्रिंसिपल्स हैं और उनके जो आठ नौ जो मॉड्यूल्स हैं उसकी आपको कितनी नॉलेज है, क्योंकि टफ है, इतना भी इजी नहीं है, क्योंकि मतलब बहुत सारे प्रैक्टिसेस हैं इसमें जो आपको रिमेंबर रखने पड़ते हैं। तो आज लेकिन जो बात करेंगे केवल SRE Foundation के बारे में बात करेंगे, SRE practitioner का एक सेपरेट हम लोग वीडियो बना सकते हैं। तो आइए आगे चलते हैं। तो बेसिकली है क्या ये SRE, देखा जाए तो स्किल सेट के हिसाब से आ, हम एक आ, पूरा आ, एक एक वीडियो बनाएंगे जो SRE के टॉपिक्स जो हैं, डीप डाइव सारे मॉड्यूल्स हैं, तो उसमें प्रिपरेशन के हिसाब से हम नेक्स्ट वीडियोस की सीरीज़ बनाएंगे। आज लेकिन केवल सर्टिफिकेशन पे फोकस है, तो इसका एज सच कोई प्री रिक्विजिट नहीं है, लेकिन SRE के जो भी प्रिंसिपल्स हैं वो आपको आ, बहुत ही अच्छे से पता होना चाहिए, क्योंकि जो क्वेश्चंस होते हैं बहुत ज़्यादा ट्रिकी नहीं है, लेकिन अगर आपको आ, एकदम क्लैरिटी नहीं है थॉट्स की, उनके प्रिंसिपल्स की, कॉन्सेप्ट्स की, तो आप चांसेस हैं कि आप क्वेश्चन को गलत आंसर कर देंगे। तो ड्यूरेशन इसका करीब रहता है सर्टिफिकेशन का 60 मिनट टू 75 मिनट, तो 75 मिनट मान के चलिए। उसमें प्रॉक्टर जो है प्रॉक्टर्ड एग्ज़ाम है, तो आपका कैमरा ऑन रहेगा, आपका ऑडियो ऑन रहेगा, प्रॉक्टर आपके साथ इनिशियली डिस्कशन होगा प्रॉक्टर का आपके साथ, और वो आपका पूरे रूम का जहाँ आप बैठे हुए हैं they will make sure कि आपका रूम डोर क्लोज है, आपके पास कुछ फ़ोन तो नहीं है, और भी बाकी चीज़ें, मतलब कि रूम क्लीन है कि नहीं, मतलब कुछ और एसेसरीज़ आपकी तो ऐसी नहीं है जिससे कि आप चीटिंग कर सकते हो एग्ज़ाम में बेसिकली। और उसके बाद वो बोलते हैं आपसे कि आप फोर ब्लैंक पेजेस ले सकते हैं, जिसमें अपने नोट्स बना सकते हैं और at the end of exam आपको वो फोर पेजेस डिस्ट्रॉय करने होंगे। तो ये सब इंस्ट्रक्शन के बाद एग्ज़ाम स्टार्ट होता है। तो एग्ज़ाम आप मैक या विंडोज़ दोनों लैपटॉप पे से किसी पे भी ले सकते हैं, लेकिन एग्ज़ाम शील्ड करके एप्लीकेशन है वो आपको इंस्टॉल करना होता है। तो आप एग्ज़ाम पहले अगर आप बाई करने से पहले एक बार चेक कर लें कि आपका जो लैपटॉप है उसके कॉन्फ़िगरेशन एग्ज़ाम शील्ड के हिसाब से प्रॉपर है कि नहीं। अगर आपका हो सकता है लो कॉन्फ़िगरेशन का लैपटॉप है तो एग्ज़ाम शील्ड जो सॉफ्टवेयर वो आपके लैपटॉप पे ना चले, तो बेटर है कि आप एक बार एग्ज़ाम शील्ड इंस्टॉल करके आप उसको देख लें कि आपका स्पेसिफिकेशन जो लैपटॉप का है वो प्रॉपर है कि नहीं है। उसके बाद ही मनी इन्वेस्ट करें, पता चले आपको किसी और से लैपटॉप बोरो करना पड़े एग्ज़ाम के लिए। तो क्वेश्चंस, नंबर ऑफ क्वेश्चंस 40 रहते हैं और मोर और लेस फिक्स है uh, कि किस सेक्शन में से ऑन एन एवरेज कितने क्वेश्चंस आते हैं। और एमसीक्यू है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, सिंगल चॉइस जो है वो करेक्ट होता है और पासिंग स्कोर 65% है। तो uh, उतना इजी भी नहीं है certification while it's it's foundation, लेकिन इतना इजी नहीं है बिकॉज आपको काफ़ी डीप में पता होना चाहिए कि एग्जैक्ट आंसर क्या होना चाहिए इसका। कॉस्ट जो है इसकी one eighty five G B P है, डॉलर नहीं है, one eighty five G B P. तो ऑनलाइन अगर आप चाहें तो uh, इसके डिस्काउंट कूपन मिल जाएंगे आपको, तो हो सकता है ट्वेंटी परसेंट के आसपास डिस्काउंट मिल जाए, तो वन फोर्टी एट पाउंड के आसपास आपका कोर्स इसका जो सर्टिफिकेशन है उसकी कॉस्ट पड़ेगी। वैलिडिटी वैसे टू इयर्स होती थी, लेकिन जो DevOps इंस्टीट्यूट जो है उसको पीपल सर्ट ने एक्वायर किया, तो उसके बाद से वैलिडिटी जो है इसकी थ्री इयर्स है। ये थोड़ा एक चेंज है। और आइए देखते हैं इसमें क्या क्या टॉपिक्स हैं, क्या क्या सिलेबस है आगे नेक्स्ट स्लाइड में। तो बेसिकली ये जो अराउंड एट जो मॉड्यूल्स आपको दिख रहे हैं, तो आप देखेंगे ब्रैकेट में जो फोर क्यू सिक्स क्यू जो लिखा हुआ है, ये जो है ये नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं पर्टिकुलर मॉड्यूल के, जो ऑन एन एवरेज इतना इतने क्वेश्चंस इस इस मॉड्यूल से आते हैं। प्लस माइनस वन और टू क्वेश्चन वेरी हो सकता है, लेकिन मोर और लेस यही रहता है। बिकॉज जब उनका रिजल्ट भी आता है लास्ट में तो uh, उसमें लिखा होता है कि number of questions, percentage achieved and how many questions are correct and wrong, right. तो SRE principles and practices बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लेकिन नंबर ऑफ क्वेश्चन फोर है। Service level objective and error budget, ये ये इसका बैकबोन है SRE framework का, राइट। तो इसमें आप uh, कोशिश कीजिए कि जब भी आप पढ़ाई करें, you go deep, you refer multiple, जितना भी स्टडी मटेरियल है इंटरनेट पे, अच्छे से पढ़ाई करें। इसमें बहुत तरह के क्वेश्चन आते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और केवल सर्टिफिकेशन के लिए नहीं, अगर आप SRE इंजीनियर हैं या अपना कैरियर SRE में स्टार्ट करने वाले हैं तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप सीनियर लेवल पे भी हैं, अगर आप SRE डायरेक्टर भी हैं, SRE मैनेजर भी हैं, राइट, आप वाइस प्रेसिडेंट भी हैं, तो ये ये टॉपिक जो है आपके रेगुलर इम्प्लीमेंटेशन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। रिड्यूसिंग टॉयल, बेसिकली कि जो मैनुअल वर्क को कैसे ऑटोमेट करते हैं, how to identify toil and all, इसके भी क्वेश्चंस काफ़ी ट्रिकी होते हैं, राइट। और monitoring and service level indicators बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बिकॉज एस एल आई जो सर्विस लेवल इंडिकेटर और एस एल ए इनके आपस में लिंकेज और ऑब्जर्वेबिलिटी, इस टाइप के क्वेश्चंस में बहुत ज़्यादा मॉनिटरिंग ऑब्जर्वेबिलिटी के क्वेश्चंस इस तरह के थोड़े ट्रिकी होते हैं, जो कि डिफरेंस आपको फाइंड करना होता है कि ऑब्जर्वेबिलिटी इसमें क्या है, मॉनिटरिंग क्या है, थोड़े से ट्रिकी क्वेश्चन रहेंगे इसमें। S R E tools and automation थोड़ा सा ईजी क्वेश्चंस रहेंगे, लेकिन नंबर ऑफ क्वेश्चन सिक्स हैं। Anti fragility and learning from failure, ये basically chaos engineering based questions रहते हैं। और क्योस इंजीनियरिंग मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि केवल आप SRE के स्टडी मटेरियल के अलावा क्योस इंजीनियरिंग का अलग से मटेरियल भी पढ़ लें। इंटरनेट पर अच्छे से मिल जाएगा, बहुत सारे short and brief P D F भी हैं। नेटफ्लिक्स का जो क्योस इंजीनियरिंग है वो भी, क्योस मंकी, उससे उससे भी आप देख सकते हैं, लेकिन बहुत सारे डिसेंट एंड ब्रीफ मटेरियल भी आपको क्योस इंजीनियरिंग के मिल जाएंगे इंटरनेट पे। Organisational impact of SRE, ये थोड़े से इसमें वेस्टर्न मॉडल एंड ऑल इसके क्वेश्चंस आते हैं, थोड़े से ट्रिकी क्वेश्चन है कि जो learning from failure and all those things, जो मतलब किस टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन में होता है, और ये इंफॉर्मेशन मॉडल है, कम्युनिकेशन मॉडल, बहुत ही ट्रिकी से क्वेश्चन होते हैं जो कि आप पढ़ेंगे उस टाइम पे, हो सकता है आपने वो पर्टिकुलर कीवर्ड को नोटिस ना किया हो कि इंफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं, कम्युनिकेशन की बात कर रहे हैं, लेकिन क्वेश्चन उस टाइप के आ जाएंगे तो वो आपके लिए थोड़ा सा टफ हो जाएगा आइडेंटिफाई करना है कि इन्फॉर्मेशन था या कम्युनिकेशन मॉडल था। तो जब आप पढ़ाई करें तो आप बेटर है कि नोट्स बना लें, नोट्स आराम से बनाए जा सकते हैं कि इसका स्टडी मटेरियल बहुत भी ज़्यादा नहीं है। इस मॉड्यूल इन मॉड्यूल के हिसाब से आप क्वेश्चन prepare करेंगे तो आप आसानी से मतलब 80-85% तो ईजिली ला सकते हैं। फोर टू सिक्स वीक की स्टडी गुड एनफ है if you are already implementing SRE principles. और बाकी बहुत सारे फ्रेमवर्क्स हैं और कुछ और भी टॉपिक्स हैं जो बहुत सब सब टॉपिक्स हैं, लेकिन वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, मॉडल्स हैं बेसिकली। तो स्टडी मटेरियल इसका क्या क्या है अवेलेबल है, तो नेक्स्ट स्लाइड में हम डिस्कस करेंगे क्या क्या स्टडी मटेरियल अवेलेबल है। मोस्टली फ्री मटेरियल जो कि आप रेफर कर सकते हैं। तो आइए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। तो ये आ, देखेंगे आप Google Site Reliability Engineering. तो SRE जो है Site Reliability Engineering framework जो है Google में ही स्टार्ट हुआ था और आज की डेट में इतना पॉपुलर है कि अगर आप बात करें SRE के कैरियर की और जॉब मार्केट की, तो SRE के हैंड्स ऑन कैंडिडेट्स मार्केट में मिलना मुश्किल है और जो मिलते हैं उनकी सैलरी एन एवरेज इंजीनियर से थ्री टाइम्स हाई है। तो अगर आप अपना कैरियर SRE साइड में बनाना भी चाहते हैं तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो मैं तो ये रिकमेंड करूँगा Google की ये जो SRE बुक हैं, आप यूआरएल देख सकते हैं यहाँ पे, इस साइट पे जाएंगे आपको तीन बुक मिलेंगी Google SRE की। कोशिश कीजिए, बड़ी बुक हैं, अराउंड 500 पेजेस की पीडीएफ्स हैं, वर्थ रीडिंग, बहुत ही अच्छा अच्छे से एक्सप्लेन किया है। इनके वीडियोस भी हैं Google के अपने वीडियोस हैं यूट्यूब पे, फ्री वीडियोस हैं SRE और DevOps के, वो भी देखिए, तो काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया है। और अगर आपने ये ये पीडीएफ अगर अच्छे से पढ़ लिया तो आप शायद ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा जो आप आंसर नहीं कर सकते। फिर सेकंड जो इसमें बुलेट पॉइंट दिया है विकीपीडिया फॉर हाई अवेलेबिलिटी, ये इसलिए सेपरेटली दिया है क्योंकि इसमें से क्वेश्चन आता ही आता है कि लेट से आपका 99.9 अवेलेबिलिटी है तो कितना डाउन टाइम अलाउड है पर मंथ, लेट से आंसर है 43 मिनट्स, राइट। तो ये ऐसे ही आपको याद नहीं देगा। तो इसमें आप जाएंगे अगर हाई अवेलेबिलिटी की विकीपीडिया में तो देयर इज़ वन टेबल, पूरा अवेलेबिलिटी के हिसाब से मैट्रिक्स टेबल दिया हुआ है, इसमें कितना टाइम अलाउड है डाउन टाइम का एंड ऑल, तो वो आप कर सकते हैं। थर्ड जो वीडियो है यूट्यूब का, ये मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा वीडियो लगा। चार घंटे का वीडियो है, अगर आप इसको भी देख लेंगे तो हो सकता है आपके फिफ्टी सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन तो आप उसी में से आपको आइडिया लग जाएगा किस तरह के आने वाले हैं। बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है। SRE Foundation course हैं Cloud Academy पे, वो भी फ्री है, वीडियो कोर्स है। और बाकी अपना DevOps इंस्टीट्यूट का एक ये लास्ट जो लिंक है, एक पीडीएफ है, अच्छा पीडीएफ है, इसमें सैम्पल क्वेश्चंस भी हैं, अराउंड फोर्टी सैम्पल क्वेश्चंस हैं, उसमें से भी काफ़ी क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। काफ़ी तो नहीं बोलूँगा, लेकिन हाँ मतलब पाँच छः क्वेश्चन आपको इसमें से मिल सकते हैं और कुछ सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चंस का आपको रेफरेंस मिल जाएगा, जैसे कि आप पढ़ाई जब कर रहे हैं तो उस तरह के क्वेश्चन आप पढ़ लें बेसिकली। तो एक अच्छी पीडीएफ है ये भी प्रिपरेशन के लिए। तो I think इतना मटेरियल मोर देन सफिशिएंट है पढ़ाई के लिए, और बाकी तो देयर इज़ नो लिमिट, मतलब यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस पड़े हैं बट मिसगाइड ना हो। तो आइए नेक्स्ट चलते हैं कि सर्टिफिकेशन के लिए रजिस्टर कैसे करना है। तो ये वेबसाइट है पीपल सर्ट की। तो पीपल सर्ट का आप जाएंगे तो उनकी सर्टिफिकेशन करके एक सेक्शन है, तो उसमें आप SRE और या DevOps सिलेक्शन करेंगे तो DevOps के अंडर SRE के सर्टिफिकेट है। तो ये आप देख सकते हैं वन एटी फाइव पाउंड का जो कॉस्ट दिया हुआ है और SRE Foundation का डिटेल दिया हुआ है। ऑनलाइन आप बुक कर सकते हैं, अगर डिस्काउंट कूपन है तो आपका कूपन अप्लाई करके आप बुक कर दीजिए। और स्लॉट मोस्टली नेक्स्ट डे का या सेम डे का मिल जाता है। I think four hours four hours before अगर आपने बाई किया तो आप चार घंटे बाद का कोई सा भी स्लॉट अगर अवेलेबल है तो आप ले सकते हैं। ऑनलाइन एग्ज़ाम है लेकिन फुल्ली प्रॉक्टर्ड है, तो गो वेल प्रिपेयर्ड, मतलब आप उसमें कोई ऑप्शन मत सोचिए कि आप एग्ज़ाम के टाइम पे कोई मटेरियल रेफर कर सकते हैं नहीं कर सकते, इसलिए अच्छे से तैयारी करके जाएं। और जब आप कोर्स ख़रीद लेंगे आपके पास मेल आ जाएगा, उसके बाद आप जिस पर जाके रजिस्ट्रेशन के लिए और जो इनका है एग्ज़ाम शील्ड उसमें बेटर रहेगा पहले से लॉगिन बना लें, पहले से टेस्ट कर लें, लास्ट मिनट पर ये सब ना करें, सेम डे या उसे एग्ज़ाम से एक दो घंटे पहले ये सब प्रिपरेशन कर लें, जिससे कि जब बैठें आप एग्ज़ाम में तो सीधा क्लिक करें। तो I think next slide पर चलते हैं, देखते हैं क्या है।
During after the exam तो जो अभी हमने जैसे डिस्कस किया इंटरनेट स्टेबल होना चाहिए, लेकिन वैसी कोई टेंशन नहीं है, अगर आपका बीच में डिस्कनेक्ट भी हो जाता है तो पीपल सर्ट के जितने भी एग्जाम्स हैं आप उसको बाद में दोबारा लॉगिन करके वहीं से स्टार्ट कर सकते हैं। प्रॉक्टर्ड एग्जाम है तो कैमरा ऑडियो सब ऑन रहता है, फ़ोन आप साथ में नहीं रख सकते, कोई और भी डिवाइस नहीं रख सकते, तो ब्राउज़र वगैरह भी स्विच ना करें इधर से उधर। और पास और फेल का रिजल्ट इमीडिएटली आ जाता है, आपको अराउंड सेवेंटी फाइव मिनट मिलते हैं। सेक्शन वाइज पूरा स्प्लिट आता है कि इसमें आपके कितने परसेंटेज आए हैं किस सेक्शन में, और सर्टिफिकेट uh, जो है एक या दो दिन में आपके मेल पे सर्टिफिकेट आ जाएगा, आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये है। बाकी uh, एक नेक्स्ट टॉपिक बचा है रीटेक का। तो एनीवेज जो मटेरियल हमने डिस्कस किया है तो होपफुली आप अगर अच्छे से prepare करते हैं, आई थिंक फोर वीक्स का स्टडी इज़ गुड इनफ। तो वर्स्ट केस अगर कुछ हो जाता है, बाई चांस नहीं हुआ एग्जाम क्लियर, एक या दो मार्क्स से रह गए, तो अब रीटेक का इनका क्या है कि I think somewhere around seventy five G B P का कॉस्ट है, लेकिन उसमें यह है कि आप कभी भी छः महीने के अंदर उसको कभी भी आप आराम से दे सकते हैं, तो ऐसे कोई टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन ये उसकी नौबत नहीं आनी चाहिए, आप अच्छे से पढ़ाई कीजिए। तो आ, कुल मिला के आई थिंक ये मटेरियल गुड इनफ है। तो बाकी डिस्क्रिप्शन में इनके सारे जो लिंक्स हैं वो आ, उसमें नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, इससे आपको कॉपी पेस्ट करने में, रेफर करने में ईजी हो जाए। तो ऑल द बेस्ट. आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम सोच रहे हैं कि SRE के पूरा कोर्स के छोटे छोटे वीडियोस आप लोगों के लिए बना के लेके आएँ। Thank you.